कोरोना वािरस के कहर से दुनीय अभी ठीक से संभली भी नहीं थी कि एक और वािरस अब डराने लगा है। दुनिया भर में मंकी पॉक्स बिमारी के कई मामले सामने आए है। ब्रिटेन में शुरू हुए मंकी पॉक्स वाइरस के मामलों की अब कानेडा और स्पेन समेत 12 से अधिक देशों में पुष्टी हो चुकी है। ब्रिटेन में मंकी पॉक्स के मामले और बढ़ सकते हैं। भारत में अब तक मंकी पॉक्स का एक भी मामला सामने नहीं आया है। लेकिन भारत सरकार ने मंकी पॉक्स को लेकर एडवाईजरी भी जारी की है। सभी संदिग्द मरीजों पर कड़ी निगरानी रखी जाएगी जिन्होंने प्रभावी देशों की यात्रा बीते 21 दिनों में की है। इन संदिग्द मरीजों की सूचना स्थानी जिला अधिकारी से लेकर स्वास्ते विभाग को तुरंत देने के निदेश दे गए है। एरपोर्ट पर एंडेमिक और नौन एंडेमिक देशों से यात्रियों की जांच हो रही है। ऐसे मरीजों का इलाज करते समय सभी संक्रमन नियंतरन तरीके का पालन किया जाना चाहिए। रिपोर्ट अगर पॉजिटिव आती है तो कॉन्टाक्ट ट्रेनिंग शुरू की जाएगी। पिछले 21 दिनों में मरीज के संपर्क में आए लोगों की तुरंत पहचान करने होगी और उन्हें आइसोलेट करना होगा। संदेग्त मरीजों के सभी घाव भर नहीं जाते और तवचा की एक नई परत नहीं बन जाती तब तक आइसोलेशन समाप्त नहीं कर सकते हैं और तब तक कॉरंटीन रहना चाहिए। युरोप से लेकर अमेरिका तक कहर मचा रहें मंकी पॉक्स को लेकर एक नया दावा सामने आया है। मेडिया रिपॉर्ट्स के मुताबिक पूर सोवियत विज्ञानिक करनल कनाट अलिब कोव ने एक इंटिव्यू में कहा है कि 1990 के दशक में सोवियत संग मंकी पॉक्स को बायो वेपन के तौर पर इस्तमाल करना चाहता था। अलिब कोव सोवियत संग के तूटने से पहले तक बायो लॉजिकल हत्यार प्रोग्राम के डिप्टी हेड थे। अब इस पर सवाल खड़ा हो गया है कि दुनिया भर में तेजी से फैल रहा मंकी पॉक्स क्या रूस का बायो लॉजिकल हत्यार है। ऐसा कहां नहीं जा सकता बायोजिकल हत्यारों के इस्तमाल को रोकने के लिए 1972 में एक कानून बना था। इसमें तेह हुआ था कि कोई भी देश बायोलाजिकल या टॉक्सिंस हत्यारों को ना तो बनाएगा और ना ही इसका इस्तमाल करेगा। इस कानून पर रूस समेत 183 द वाइरस के संक्रमित या संपर्क में आता है आम तोर पर मध्य और पश्चिम अफ्रीका के दूर दराज के इलाकों में होने वाला ये वाइरस पहली बार 1998 में बंदरों में पाया गया था लेकिन इंसानों में पहली बार ये मामला 1970 में दर्च किया गया था